जिला कलेक्टर महोदय श्री गंगा नगर द्वारा उखंड खेत्र में घरसाना एवं रावला तहसीलों के खेत्र का दौरा किया गया इस दौरान तहसील घरसाना का वार्शिक निरिक्षन किया गया दौरान राजस्वी शाखा की गतवर्शों की निर्णित पत्रावलियों को अभिलेखागार में जमा करवाने के निर्देश दिए गए तैसील कारयाले की सहायक करमचारी के मृत्ति होने के बाद उसके लंबित पेंशन प्रकरन को शीगर निस्तारित करने के निर्देश दिये गए। 24 A.S.C. को बिना जन प्रतनीदियों से विचार विमर्ष किये। जियोजना के लिए गिर्दारवरी उपलप्त कराने का निवेदन किया गया जिसकी अंतिमतिती 15 जुलाई है। इस पर जिला कलेक्टर महावी प्रसाद वर्मा द्वारा तैसीलदार घरसाना को अविलम आवश्यक कारवाही करने के लिए निर्देश दिये गए। किसान नेताओं द्वारा बताया गया कि वर्तमान में उखन चेतर में कई चको में टिड़ी दल कई बार आकर पसलो को नुकसान पहुचा चुका है तथा भविश्य में भी टिड़ी दल आने की संभावना बनी हुई है। इसके लिए उनके द्वारा मांग की गई कि चेतर में टिड़ी नियंतरन ही तू आवश्य कीटनाशक दवाई ग्राम पंचायक को उख्याले पर रखवाई जाये ताकि कीटनाशक प्राप्त कर्स उसका छिलकाप करते हुए कसलों का नुकसान होने से बचाप किया जासके। इस संबन में जिला कलेक्टर द्वारा नियामनसवार आवश्य कारवाही करने के लिए जिला परिशत श्रीगंगा नगर को निर्देश दिये गए। जो बपार मंडल समाजी संस्ताओं और कई किसानों ने भी आपको स्याल दिये हैं उस वन में क्या किना आपको उसमें यह मसंबत जो भी कारवाही हाँ से भूगी वो कारवाही निश्य करूप से की जाएगी इन लोगों ने जो जो समस्य हैं बनाई हैं का समाधान किया हैं यहां से मैं और सब्सक्राव का दूरा करेंगे लिए कितना प्रकॉप है उसके बाद